चचेरे भाई ने रिष्टे को किया तार तार आठ साल की मासूम से किया बलात का चचेरी बहन को ही बनाया हवस का शिकार चचेरा भाई बना हैवान जारखंड के धनबाद में एक बार फिर मानवता को शरमसार कर देने वाली घटना साम्याई है मामला कालूब ठान ओपी के पिंडरा हाट का है जहां एक बाई साल के कलियूगी चचेरे भाई ने रिष्टे का कतल कर दिया है जी हाँ आप सही सुन रहे हैं जन्जीर में जकडा गया ये दरिंदा अपनी आठ साल की चचेरी बहन को ही हवस का शिकार बनाया है दरसल सरसुती पूजा के लिए मासूम अपनी चाची को खून देने गई थी लेकिन चाची घर पर नहीं थी घर पर अकेले दरिंदे किशन ने बच्ची को छट पर ले गया और फिर उसके साथ दुशकर्म जैसी घिनोनी वारदात को अंजाम दिया इतना ही नहीं दुशकर्म के बाद किशन ने बच्ची को किसी से नहीं बोलने की धंकी भी दी लेकिन जैसे ही बच्ची घर पहुंची जार जार होकर रोने लगी और किशन की पूरी कहानी अपनी मा को बता इसको तो रेफ कर दी उसके बाद बोलना नहीं ही इसका ठैना इसकर अधनाया कुरता का माहीं इसक पुरा मुतलब थून से लगता गया था तो उसका ठाय एडिया घूरात कि जूटे अंगली कर लिए हम को वरे अंगली कर गया अंगली कर गया इस घटना के बाद कालूगनाथ ओपी में मामना दर्ज कराय गया और पुलिस ने कारिवाई करते हुए आरोपी चचेरे भाई को ग्रफतार कर लिया है साथ ही मासुम को मेडिकल जाज के लिए धनबाद पी-एम-सी-एच भेज दिया गया है यह उनुत पुरान की घटना की सुचना मिली है इस घटना ने ना सिर्फ भाई बहन के रिष्टे को कलंकित किया है वलकि मानवता को भी शरमसार किया है ऐसी घटनाओं पर लगम लगाने के लिए आरोपी को कठोर से कठोर सज़ा देनी की जरुत है जिस्चे की आगे कोई भी इस तरह की घटना न घटे पंजाब केसरी टीवी के लिए धनवाद से नीरज कुमार की रिपोर्ट